प्रदेश के चुनावी समर में नर्मदापुरम की Hoshangabad विधानसभा का चुनाव सबसे दिलचस्प है, जहां कांग्रेस ने बीजेपी छोड़कर आए पूर्व विधायक गिरजा शंकर शर्मा को टिकट दिया है। वहीं बीजेपी ने ही उनके छोटे भाई और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीता शरण शर्मा को चुनावी मैदान में उतार दिया। इस सीट पर अब सगे भाइयों के बीच मुकाबला होगा। यही वजह है कि Hoshangabad विधानसभा सीट का चुनाव सबसे रोमांचक होने वाला है। आपको बता दें कि परिसीमन के पहले इटारसी और अब Hoshangabad विधानसभा सीट पर बीते तीन दशक से इसी शर्मा परिवार के सदस्य विधायक बन रहे हैं। पहले उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ अंठानवे में डॉक्टर सीता शरण शर्मा इटारसी विधायक रहे। दो हज़ार तीन में गिरिजा शंकर शर्मा इटारसी से और परिसीमन के बाद दो हज़ार आठ में Hoshangabad से भाजपा के विधायक बने। दो हज़ार तेरह में भाजपा ने गिरिजा शंकर शर्मा का टिकट काटकर उनके भाई सीता शरण शर्मा को मौका दिया और फिर दो हज़ार तेरह और दो हज़ार अठारह में डॉक्टर शर्मा विधायक रहे। दो हज़ार तेरह में डॉक्टर शर्मा विधानसभा अध्यक्ष भी रहे। विधायक डॉक्टर सीता शरण शर्मा के मुताबिक ये चुनाव दो व्यक्ति का नहीं बल्कि दो विचारधाराओं के बीच होगा।